सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आज हमारे पास आ चुका है मोटोरोला की तरफ से moto g sixty four, जिसे मैं ऑलमोस्ट एक वीक से यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर बहुत सारी मैंने गेमिंग करी है। तो आज की इस वीडियो में स्मार्टफोन का freefire gaming test करने वाला हूँ, जहाँ पर हम गेमिंग टेस्ट तो करेंगे ही करेंगे, उसके साथ साथ AnTuTu benchmark, C P U throttling, battery charging speed और बैटरी ड्रेन को भी देखने वाले हैं, जहाँ पर हम स्मार्टफोन की बैटरी को हंड्रेड पे गेमिंग स्टार्ट करेंगे और जब तक पचास परसेंट तक बैटरी नहीं हो जाती तब तक कंटिन्यू गेमिंग करने वाले हैं। बाकी उसके साथ साथ स्क्रीन रिकॉर्ड करके भी देखेंगे और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में क्या क्या सेटिंग मिलती है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। भाई दोस्तों आप सभी लोगों को दिल से thank you, क्योंकि पिछली कुछ वीडियोस में बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। इस वीडियो को भी जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए ताकि मैं ऐसी ही और भी जबरदस्त वीडियोस लेके आऊं। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं बॉक्स कंटेंट की। तो जैसे स्मार्टफोन आता है बहुत ही क्लीन और पेपर पैकेजिंग के साथ आता है, जहां पर मेन स्मार्टफोन मिलेगा, टी पी यू कवर दिया गया है, कुछ user manual, SIM ejector tool, thirty three watt का चार्जिंग अडेप्टर और केबल मिलने वाली है। बात करो स्मार्टफोन की तो हमारे पास जो वेरिएंट है वो है मिंट ग्रीन वाला, eight G B RAM plus one twenty eight G B ROM वाला, जहां पर सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एक I P S panel मिलती है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, यहाँ पर three point five M M का हेडफोन जैक भी दिया गया है जो कि गेमिंग करते वक्त बहुत ही यूजफुल रहता है। उसके साथ साथ डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे, डेडिकेटेड स्पीकर्स नहीं है। बाकी डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है जो कि एक प्लस पॉइंट है। देखो यहाँ पर अगर आप फुल वॉल्यूम पे गेमिंग करते हैं या फिर वीडियोस चलाते हैं तो बैक पैनल थोड़ा सा वाइब्रेट होता है जो कि हाथ में थोड़ा सा इरिटेटिंग लग सकता है। बाकी side panel, back panel polycarbonate की आती है। यहाँ पर मीडियाटेक की तरफ से Dimensity seven zero two five वाला प्रोसेसर मिलता है जो कि बजट के अकॉर्डिंग एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोर्टीन पे आता है, माई यू एक्स पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलेगा। बात करूँ एंटुटू स्कोर की तो स्मार्टफोन का AnTuTu score four lakh ninety four thousand के आसपास आता है। सीपीयू थ्रोटलिंग में भी स्मार्टफोन का स्कोर एटी वन परसेंट रहा, अच्छा स्कोर है, सीपीयू ने थ्रोटल नहीं किया है। क्या रियल लाइफ में भी स्मार्टफोन इतना ही अच्छा परफॉर्म करता है? क्योंकि इससे पहले मैंने एक बार यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग टेस्ट किया था जहां पर ऑलमोस्ट आधे घंटे की रिकॉर्डिंग करने के बाद ही स्मार्टफोन का जो टेम्परेचर है ना वो बावन से तिरपन डिग्री के आसपास चले गया था, जो कि बहुत ही ज्यादा है। बाकी यहाँ पर सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है जो कि थर्टी थ्री what के चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। स्मार्टफोन को जीरो से हंड्रेड परसेंट फुल्ली चार्ज होने में ऑलमोस्ट एक घंटे चालीस से पैंतालीस मिनट का टाइम लगता है, जो कि थोड़ा सा ज्यादा है। बाकी देखो अभी बात कर लेते हैं गेमिंग की, तो यहाँ पर फ्री फायर को ओपन होने में ऑलमोस्ट दस सेकंड का टाइम लगता है और पबजी को स्टार्ट होने में ऑलमोस्ट थर्टी वन सेकंड्स का टाइम लगता है। पबजी में आपको स्मूथ पे अल्ट्रा सेटिंग का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब फोर्टी एफ पी एस तक यहाँ पर आपको गेम प्ले का सपोर्ट मिलता है। जैसे गेम को ओपन करते हैं टॉप लेफ्ट कॉर्नर में गेमिंग मोड मिल जाएगा, जहां पर परफॉर्मेंस मोड का सपोर्ट मिल जाता है, जहां पर बैटरी सेविंग, बैलेंस और टर्बो वाला मोड दिया गया है। हमने जो गेम प्ले किया है वो टर्बो मोड पे किया है। देखो मुझे जो यहाँ पर डिसएडवांटेज देखने को मिला ना कि यहाँ पर वॉइस चेंजर नहीं मिलता है। अगर आप वॉइस चेंजर को ज्यादा यूज करते हैं तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर फीचर कम मिलने वाला है। थर्ड पार्टी ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं वॉइस चेंजिंग के लिए। बाकी उसके साथ साथ ब्लॉक कॉल्स, ब्लॉक नोटिफिकेशन और लॉग मोड जैसे बहुत सारे मोड्स मिल जाते हैं। उसके बाद साइड में स्क्रीनशॉट का सपोर्ट मिल जाता है, स्क्रीन रिकॉर्ड करने का ऑप्शन भी दिया गया है और बहुत सारे गेम के सेटिंग्स मिलते हैं जहां पर आप अंदर जाके बहुत सारी चीजों को और भी एक्सेस कर सकते हैं। बात करो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तो देखो यहाँ पर आप ten eighty P maximum recording कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके साथ साथ सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा फीचर है। गेमिंग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे ही फ्री फायर में जाते हैं तो यहाँ पर देखो अभी के टाइम पे कोई भी सेंसिटिविटी का इशू नहीं है, टू हंड्रेड परसेंट तक की सेंसिटिविटी देखने को मिल जाती है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बात करें ग्राफिक्स की, हमने जो गेम प्ले किया है वो मैक्स ग्राफिक पे किया है, जहां पर रेजोल्यूशन भी हाई पे सेट था, शेडो भी ऑन थी और हाई एफ पी एस मोड वाले को भी हमने हाई पे सेट किया था। और गेमिंग मोड में यहाँ पर कोई भी एफ पी एस मीटर का या फिर सिस्टम स्टेटस का सपोर्ट नहीं मिलता है, जो कि एक डिसएडवांटेज जरूर है। डेवलपर ऑप्शन में शो रिफ्रेश रेट वाला ऑप्शन जरूर मिल जाता है, पर वो इतना ज्यादा एक्यूरेट नहीं है। और third party F P S meter भी यहाँ पर सपोर्ट नहीं कर रहा था। बाकी गेमिंग टेस्ट स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, अभी के टाइम पे जो रूम टेम्परेचर है वो चौंतीस डिग्री के आसपास है, मोबाइल का टेम्परेचर छत्तीस डिग्री के आसपास है और स्मार्टफोन की बैटरी हंड्रेड परसेंट पे फुल्ली चार्ज है। अभी हम सबसे पहले एक क्लैश स्क्वाड रैंक मैच खेल के देख लेते हैं और गेमिंग करके आपको बताऊंगा कितना बैटरी ड्रॉप हुआ है और कितना टेम्परेचर देखने को मिला है। तो देखो गेमिंग करते वक्त मुझे कोई भी फ्रेम ड्रॉप्स यहाँ पर देखने को नहीं मिले। एफ पी एस मीटर तो नहीं था, पर जैसे फील हो जाता है ना कि थोड़ा बहुत लैग कर रहा है या फिर फ्रेम ड्रॉप हो रहे हैं, वो प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं थी। नॉर्मली बहुत ही अच्छे से परफॉर्मेंस देखने को मिली है।
First Doom. Triple takedown. Double takedown.
और ऑलमोस्ट नौ मिनट की गेमिंग के बाद जहां पर हमने एक क्लैश स्क्वाड रैंक मैच खेला है, स्मार्टफोन की बैटरी अभी भी हंड्रेड परसेंट पे सेट थी, छह हज़ार एम एच की बैटरी है। बात करूँ टेम्परेचर की तो स्मार्टफोन का जो टेम्परेचर है वो अड़तीस डिग्री से बयालीस डिग्री था फ्रंट पैनल का। एक क्लैश स्क्वाड में तो नहीं पता चलने वाला कितना बैटरी ड्रॉप हुआ है या कैसी परफॉर्मेंस मिलती है। तो अभी हम यहाँ कंटिन्यू आधे घंटे की गेमिंग करके देख लेते हैं और उसके बाद देख लेते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस कैसी देखने को मिल जाती है। और जो आधे घंटे की गेमिंग करी वहां पर मैंने ब्राजीला रैंक मैच खेला था और यहाँ पर भी गेमिंग करते वक्त मुझे कोई भी फ्रेम ड्रॉप्स ऐसे तो देखने को नहीं मिले और ना ही कोई लैग शटर देखने को मिला है। स्मूथनेस अच्छी मिल जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और ऑलमोस्ट पैंतीस मिनट की अभी के टाइम पे गेमिंग हो चुकी है, जस्ट मेरा गेम खत्म हुआ है। बात करूँ बैटरी की तो अभी के टाइम पे स्मार्टफोन की जो बैटरी है वो हंड्रेड से नाइन्टी फोर परसेंट पे आ चुकी है, जो कि मुझे लगा थोड़ा सा ज्यादा बैटरी ड्रॉप हुआ है क्योंकि शुरू के दस मिनट में तो स्मार्टफोन की बैटरी हंड्रेड परसेंट के ही आसपास थी। बात करूँ टेम्परेचर की तो स्मार्टफोन के फ्रंट पैनल का टेम्परेचर अभी के टाइम पे तैंतालीस डिग्री से छियालीस पॉइंट पाँच डिग्री के आसपास है और बैक पैनल का टेम्परेचर उनतालीस से चौवालीस डिग्री के आसपास है। देखो यहाँ पर मैं अभी भी ऑलमोस्ट आधे घंटे की और गेमिंग करूंगा, मतलब ओवरऑल एक घंटे की गेमिंग करूंगा, जहां पर आपको बताऊंगा कितना बैटरी ड्रॉप होता है।
एक और बंदा है,
एक और लड़के ही मारने वाला। और अभी ऑलमोस्ट एक घंटे पाँच मिनट हो चुके हैं और स्मार्टफोन की अभी के टाइम पे जो बैटरी है वो सत्तासी परसेंट पे आ चुकी है। मतलब एक घंटे की कंटिन्यू गेमिंग में तेरह परसेंट का बैटरी ड्रॉप होता है मैक्सिमम सेटिंग पे। अगर आप कम सेटिंग पे खेलते हैं या फिर high F P S mode को ऑफ करके खेलते हैं तो यहाँ पर जो जो बैटरी लाइफ है वो और भी अच्छी देखने को मिल जाएगी। बात करूँ टेम्परेचर की तो स्मार्टफोन का टेम्परेचर तैंतालीस डिग्री से पैंतालीस डिग्री के आसपास जा चुका है। इतना ज्यादा हीट नहीं हुआ है, स्मार्टफोन ने बहुत ही अच्छे से हैंडल किया है। बात करूँ बैक पैनल की तो बैक पैनल का टेम्परेचर भी इकतालीस डिग्री से चौवालीस डिग्री के आसपास आ चुका है। देखो दोस्तों, एक घंटे की कंटिन्यू गेमिंग में आपको पता चल ही गया होगा कि कितना बैटरी ड्रॉप होता है या फिर कैसी परफॉर्मेंस मिलती है। अभी मैं यहाँ पर एक घंटे स्क्रीन रिकॉर्ड करके देखने वाला हूँ, जहाँ पर मैक्सिमम सेटिंग पे हम देखेंगे कि कैसा गेम प्ले देखने को मिलता है। स्क्रीन रिकॉर्ड करने के बाद लैग या शटर तो देखने को नहीं मिलता है। देखो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग में टेन एटी पी पे सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है।
I need blue wall. Thanks.
और देखो दोस्तों, गेमिंग करते वक्त यहाँ पर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई। जहाँ पर मैंने clash squad, Brasilia, normal B R rank और कस्टम खेल के भी देखा, कोई भी लैग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। मुझे ऐसा लग रहा था कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फ्रेम ड्रॉप देखने को मिल सकता है, पर ऐसा मुझे बिल्कुल फील ही नहीं हुआ। एफ पी एस मीटर होता तो उससे प्रॉपर पता चल पाता कि कितना फ्रेम ड्रॉप हो रहा है या फिर नहीं भी हो रहा है, क्योंकि तीस से पच्चीस एफ पी एस के अगर अंडर फ्रेम ड्रॉप होता है तो ही लैग या शटर देखने को मिलता है। उससे ऊपर अगर रहता है तो थोड़ा बहुत स्मूथनेस बनी रहती है, तो इतना ज्यादा पता नहीं चलता है, फील नहीं होता है। भाई देखो ऑलमोस्ट दो घंटे की कंटिन्यू गेमिंग के बाद जहां पर हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को भी ऑन करके देखा था, अभी के टाइम पे स्मार्टफोन की जो बैटरी है वो इकहत्तर परसेंट पे आ चुकी है और स्मार्टफोन का टेम्परेचर फ्रंट पैनल का तैंतालीस से छियालीस पॉइंट दो डिग्री के आसपास जा चुका है। अभी देखो दो घंटे की गेमिंग हो चुकी है और ऑलमोस्ट हमने हमारे सारे टेस्ट कर चुके हैं और इकहत्तर परसेंट की बैटरी बची हुई है। अभी हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर कंटिन्यू गेमिंग करेंगे और जब तक पचास परसेंट बैटरी नहीं आती है तब तक गेमिंग करके देखने वाले हैं। और ये जो कंटिन्यू गेमिंग मैं करूंगा ना, यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड को नहीं ऑन करूंगा, पर जो ग्राफिक सेटिंग है वो मैक्सिमम पे ही रहने वाली है। और देखो ऑलमोस्ट तीन घंटे सत्ताईस मिनट की हमने कंटिन्यू यहाँ पर गेमिंग करी है और ऑलमोस्ट साढ़े तीन घंटे की गेमिंग के बाद यहाँ पर जो बैटरी परसेंटेज है फिफ्टी परसेंट पे आ चुका है। मतलब अगर कंटिन्यू अगर आप गेमिंग करते हो तो यहाँ पर साढ़े छह सात घंटे का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। छह हजार एम एच की बैटरी है, बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिलती है। अभी पर्सनली अगर मैं मेरे व्यूज बताऊं, अगर आपको एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए, मोटोरोला का ही स्मार्टफोन चाहिए जहां पर अच्छा यूजर एक्सपीरियंस हो, अच्छे कैमरे की क्वालिटी हो, ओवरऑल अच्छी स्पेक्स हो, तो moto जी सिक्सटी फोर के साथ आप जा सकते हैं। यहाँ पर वॉइस चेंजर का सपोर्ट नहीं मिलता है, एडवांस गेमिंग मोड्स भी नहीं दिए गए हैं, तो उस चीज को भी आप एक बार जरूर ध्यान में रखिएगा। अगर आपको प्रॉपर गेमिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए या फिर अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए तो मेरे ख्याल से रियलमी की तरफ से पी वन या फिर वीवो की तरफ से टी थ्री एक्स एक बेटर चॉइस रहने वाली है। ये स्मार्टफोन भी नो डाउट बेकार नहीं है, जरूर आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको इस स्मार्टफोन का कंपैरिजन टी थ्री एक्स या पी वन के साथ चाहिए तो मुझे कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आप लाइक करेंगे तो ही मुझे मोटिवेशन मिलेगा इन सारी वीडियोस को बनाने का। बाकी आज की इस जबरदस्त वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। बाकी दोस्तों मुझे आज की इस वीडियो के लिए दीजिए इजाजत, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।